तो आज की क्लास में हम लोग देखेंगे एब्रिवेशन इन पावर्स ओफ टैन जैसा कि हम लोगों ने लास्ट सेशन में पढ़ा तो और लास्ट सेशन में कुछ एक टेक्निकल फॉल्ट की वज़े से वॉइस नहीं आई थी और कई लोगों ने मुझे लग रहा है कि देखा ही नहीं बताया ही नहीं बट एक मेरे फ्रेंड है संदीप सर थैंक यू कि उन्होंने बताया मुझे कि आपकी वाइस नहीं आ रही और फिर मैने उसको रिजनरेट करके शॉट फॉर्म में एक दूसरा वीडियो अपलोड किया है कोई भी डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्षिन न पूँश सकते हैं तो हम लोग बात कर रहे हैं एब्रिवेशन इन पावर ऑफ टैन तो यह एब्रिवेशन क्या हैं अब्रिवेशन इस नथिंग जैस्ट जब हम किसी क्वांटिटी को जैसे किलो में लिखते हैं मेगा म में लिखते हैं सेंटी में लिखते हैं मिली में लिखते हैं सो दिस मीट मेगा किलो सेंटी मिली शो सम्दा एब्रिवेशन आफ पावर ऑफ टैन सपोस एक्जांपल जैसे कि अगर हम बात करें कि अपने वन केजी तो यहां पर केजी का मतलब किलो ग्राउं यानिकि किलो क्य कर रहा है, वन ग्राम और यहां पर जो किलो है, यह 10 की पावर शो कर रहा है, 10 पावर 3, यानि कि अगर हम multiply करेंगे, 1 into 10 पावर 3, so that show 1000 ग्राम, so these are the abbreviation in powers of 10, and these are the very important for numerical point of use, so let me start how it is works, so make a list, okay, for small powers or large power, small for negative sign, 10 पावर माइनस means, पावर माइनस and large for positive power, okay, so firstly अगर हम बात करें, तो middle से start करते हैं, पहले यहां पर हम लोग देखते हैं, फिर हम चार्ड प्रपेर करेंगे, तो यहां पर आप देख रहे हैं, क्या, कि यह है आपका center, suppose यह actual unit है, one, ठीक है, clear, one है, अब अगर हम बात करते हैं, इसके छोटे से या बड़े से, तो सबसे पहले कोई भी quantity है, तो इधर, small की तरफ हम लोग देखेंगे, और यह इधर large है, तो सबसे पहले आता है, डेसी, clear है, फिर डेसी के बाद क्या आता है, centi, फिर आपका क्या आता है, तरफ हम देखेंगे, तरफ हम देखेंगे, और यहां तक तो थोड़ा सा आपका डिफरेंस था यानि कि यहां पर क्या हो जाएगा, अगर हम बात करें, तो यह जो होगा, आपका 10 के पावर माइनस वन, 10 के पावर माइनस टू, और 10 के पावर माइनस टू, तो यहां तक आपको समझना है, क्योंकि थीजर दो वेरी इंपोर्टन, अब मैं थोड़ा सा इस पेज को मूफ कर रहा हूं, ताकि यहां पर सारे टम्स आजाएगा, अब हम बात करते हैं, कि मिली के बात क्या आएगा, तो मिली के बात सीथे क्या आता है अपका, अब हमने सुनो, पिको, इसके बात क्या आ नैनो, क्या आता है, स्वरी, पिको नहीं आएगा, यहां पर आएगा, माइक्रो, और नैनो, और फिर उसके बाद आपका आएगा, पिको के बाद क्या आएगा, फर्मी, और फर्मी के बाद एक और टर्म आता है, जो लिख लेजे, लेकिन, बट, there is no requirement in our syllabus, till also graduation, आप graduation भी करेंगे, तो उसके requirement ने पड़े, तो अभी मैंने आपको बता है कि जो center point था, वो आपका क्याता है, one, और उसके बाद हम जब small के तरफ आएगे, तो यानि कि माइनस की power मे हैंगे, तो पहले deci, फिर centi, फिर milli, फिर micron, फिर nano, फिर pico, fermi, auto, तो यह micron 10 की power 6, अब यहां पर 33 का difference आएगा, 10 की power minus 9, फिर 10 power minus 12, 10 power minus 15, 10 power minus 18, so these are the small abbreviations of power of 10, अब हम बात करते हैं, large की, तो large में सबसे पहले हमारा क्या आएगा, देका, जैसे इधर deci था, देका, फिर hecto, फिर kilo, तो यह starting के 3, क्यों मैं लिख रहा हूं, क्योंकि इन में थोड़ा सा difference है, यह 10 की power 1, 10 की power 2, और 10 power 3, so these are the, simply, these are, but after that, again, in the difference of, power of 3, kilo के बाद, mega, giga, kilowatt और gigawatt यह तो सुना ही होगा, computer ली होगी तो गिल्कुल, टेरा, लेकिन, computer की form में different हो जाता है, पेटा, पेटा, और लास्ट फोगा, एग्जा, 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 क्ले, अभी हम बताएंगे कैसे इसको यूज करते हैं हम लोग अपने daily उसमें life में, यानि कि जब हमने वेरिकल्स प्रॉब्लम्स यूज करते हैं, तो किस तरीके से यूज करते हैं, तो पहले मैं यहां पर एक और आट डिवाइट कर देता हूं, यह इस तरीके से, जहां पर नाम mardi, फिर क्या है आपका? मिली फिर क्या हम लोगों पढ़ा था ऑंप दाई, यह माइकरोन फिर भीखो ग्रेवश कुर्ट हूं नहीं नहीं, नाइन止 मीयाद रखेंगे तो नामो पर अपना, ब को याद अच्छो, ठीक Congress एंड आप्र दैट फर्मी फर्मी के बाद क्या था एट वा देगे फर्मी क्या है फर्मी जो थे साइंटिस्ट थे उन्हों ने नुकलियर रियक्षिन पढ़ते हैं उसके बारे में डिस्कवरी की थी तो इस वज़े से उनका नाम साइंस में यहने के फिजिक्स के फार्म में लिया जाता है चली तो अब देक लेते हैं हम यह लेखक लेते हों यहां पर लेक ले थे हैं कि पावर क्या होगा तो डेसी में 10 के पावर M Haz सेन्टी में 10 की पावर कि-2 मीली में 10 की पावर माइनस 3 माईगरों में 10 की पावर माइनस 6 нем के पावर माइनस 510 की पावर क्रिकॉर 12 में 10 की आफ पर देल्व में 10 की पावर माइनसrique 10 की और आगें जीर होगा तुब ही को कि चलिए अब हम लार्ज क्वांटिटी के बारे में देख लेते हैं कि क्या है और किस तरीके से उसको लिखना है तो सबसे पहले यह रेज कर रहेते हैं हम एक सबसे पहले यहां पर क्या खरिच करता कि यहां पर कि आपका किलो फिर क्या है मेगा, फिर क्या है अपका, गेगा, फिर क्या है टेरा, फिर क्या है, पेटा, उसके बाद क्या था है, एक्जा, यह एक्जा और पेटा आपको रिपारेट नहीं होते हैं, यह टेरा तक यह मुश्लिक गेगा तक ही आपको यूज करने रहते हैं, क्योंकि हमारा जो स्लेवर से इतना हार्ड नहीं है, और जो हम आगे भी पढ़ाई करेंगे तो इतना इस तरीके के लेवल पर हमारा नहीं पूछा जाता कभी भी, और इतने में सफिशेंट, टेन पाव 9, 10 power 12, 10 power 15, 10 power 18, so these are the abbreviations, clear, so these are the very important abbreviations that is also used in our americas, okay, some other quantities like angstrom, आप में सुना होगा, angstrom, 1 angstrom is equal to 10 power minus 10, ये only distance के लिए यूज होता है, एक one shake होता है, तो ये किसकी unit है, टाइम की है, तो एक shake में 10 power minus 8 seconds होता है, तो इस तरीके कुछ abbreviations आपको याद करने होंगे, और एक जो pattern मैंने आपको बताया, उस pattern को follow करना बहुत जोरूजी है, किस तरीके से exam में आता है, exam में आ जाता है कि 1 megawatt, अब आपने देखा होगे कि कई बार आपने पड़ाए कि ये 1 megawatt का power station है, तो कैसे पता करेंगे कितनी power बनती है, आपर तो mega का means क्या था अभी, अभी हम लोगों ने देखा, mega का means क्या है, mega, mega का means 10 power 6, तो ये यहाँ पर क्या आजाएगा, तो 1 into 10 power 6, अब ये कैसे पता चलेगा कि आपको small quantity पूछी गई है, कि large पूछी गई है, तो उसके लिए सबसे basic है, कि जो large quantities होगी, उनका जो notation होगा, वो capital letter होगा, और जो small quantity होगी, उनका small, तो मैं लिख देता हूँ होगी पर table के पास थोड़ा सापको idea रहा है, तो red is alert से लिखता हूँ, orange से लिखता हूँ, तो desi का small d, centi का small c, lily का small m, micron का mu, nano का n के उपर इस तरीके से, pico का small p, fermi का f, और auto का small e, उस टो के not, तो हम बात करते हैं, इदर, large quantities में, तो हम समझ जाएंगा, dica का capital D, hecto का h, kilo का k, mega का m, giga का g, tera का t, peta का p, और exa का e, तो इस तरीके से आपका terms अगर लिखे हुए हैं, तो आपको समझ जाना है कि इस power को represent कर रहे हैं, और उसके बाद आप उसको standard में ले आईए, इस तरीके से आपकी ये powers of 10 में, तो नहीं देखेंगे और फिर हम लोग कले class करेंगे, class को आगे लिक आएंगे, जिसमें लोग अधर unit पढ़ेंगे, कि mass की unit क्या है, length की unit क्या है, time क्या है, ताइम की unit क्या है, इसके बाद हम लोग उनको measure करने के method हैं, जैसे आपका सबसे important parallax method है, और जो आपका concentration method है, small distance के तो आपका सबी method को मोग कले class में, या मत सुटी class में देखेंगे, okay, thank you everyone, take care, bye bye.